Hello everyone, myself Dipak Rathwa and welcome to my vlog. So दोस्तों, आज मैं आया हूँ यहाँ पर गैरेज में, जो हमारे फार्म का जो ट्रैक्टर है उस ट्रैक्टर को हम रिपेयर कराने आए हैं। रिपेयर कराने यानी इसका जो सेल है वो सेल स्टार्ट नहीं हो रहा है दोस्तों। सो हमने सेल स्टार्ट बनवाने के लिए गैरेज में ट्रैक्टर को रख दिया है दोस्तों। और दोस्तों और इस ट्रैक्टर को हमने Bank of Baroda through loan करवाया है दोस्तों। सो बैंक ऑफ बड़ौदा के सौजन्य से इसको हमने ख़रीदा है। और यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे ट्रैक्टर का जो ड्राइवर है राकेश, वो चेक कर रहा है।
તો કેમ એને હાથે લાવીને માર દઈએ એમ.
और एक दूसरा मेंटेनेंस भी आ गया है, यानी ये जो फिल्टर पाइप है वो भी लीक हो रही है, तो इस फिल्टर पाइप पाइप को भी चेंज करेंगे।
માર દઈએ એમ. મળતી તો નાખી દે, પણ નહીં મળે.
और यहाँ पर आप देख सकते हो फिल्टर पाइप,
આ થોડું રડીને દોડું તો પાણી.
ऐसा मुझे राकेश ने भी बताया है। सो चलिए इस पाइप को भी चेंज कर देते हैं। और दोस्तों ये जो हमारा ट्रैक्टर है वो बलवान है, वो बलवान नाम का ट्रैक्टर है।
એટલે તારો હાનો વાંધો મેં આમ કામ
और दोस्तों इस बलवान की जो कंपनी है वो फोर्स कंपनी है दोस्तों। ये दोस्तों ये ट्रैक्टर जो है वो हमने दो हज़ार आठ में इस ट्रैक्टर को ख़रीदा था फॉर यूजिंग और
કેટલે? હે, હાલો, હા, કેટલે કયો
एग्रीकल्चर के लिए दोस्तों, खेतीबाड़ी के लिए इसको इस्तेमाल करते हैं हम।
કાલ તેમાં આ જીવન એ મેં દીપક એમ પણ ખાતર પૂછવાનું છે, પણ પેલો પાઇપ ને એમ સીલ લગાડી દે તારા કે બને થોડા
सो आप देख सकते हो ये ट्रैक्टर हमारा हमने गैरेज में Ram Kabir tractor garage and spare part की
અહીંથી અમે લીધેલી લા.
એ પેલી રબરની પાઇપ નાખેલી છે, એ પાઇપ નહીં મળે,
जो मैकेनिक की जो शॉप है उस शॉप पर हम यहाँ पर आए हैं ट्रैक्टर को
અલા, એ પાઇપ મને યાદ છે ને મેં આ.
જીવન હાથ એ પાઇપ નહીં મળે.
मेंटेनेंस करवाने के लिए। ये है मैकेनिक जीवन भाई, इस ट्रैक्टर गैरेज के ओनर और मैकेनिक दोनों यही है।
પેલી રબરની નાખી હે અહીં નહીં મળે.
और यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत सारी यहाँ पर स्पेयर पार्ट भी ये सेल करते हैं। सो देख सकते हो आप। और different kind of types tools और यहाँ पर आप देख सकते हो इस ट्रैक्टर गैरेज के जो मैकेनिक जीवन भाई है वो अभी एक एक और ट्रैक्टर उनके गैरेज में आया है। उन उस ट्रैक्टर का जीवन भाई अभी फ़िलहाल मेंटेनेंस काम कर रहे हैं। कुछ I think something कुछ रेडिएटर इस ट्रैक्टर का उन्होंने चेंज किया है। सो रेडिएटर अभी जीवन भाई इस ट्रैक्टर का यहाँ पर फिट कर रहे हैं। नया रेडिएटर शायद दिखाई दे रहा है दोस्तों, मैंने पूछा था सो बता रहे थे कि ये रेडिएटर नया है। सो ये रेडिएटर नया चेंज कर रहे हैं जीवन भाई इस ट्रैक्टर का। सो यहाँ पर बहुत सारे एग्रीकल्चर्स के जो सभी किसान भाई भाइयों है वो सभी उनके ट्रैक्टर यहाँ पर लेकर आते हैं। बहुत ही जाने माने मैकेनिक है जीवन भाई। सो उनके वहाँ हर रोज़ के ट्रैक्टर लगे रहते हैं गैरेज में मेंटेनेंस रिपेयर करने के लिए। सो यहाँ पर इस टाउन में, kawant town में दूसरी कोई और जगह नहीं है। और हमारे फार्म का जो ट्रैक्टर है उस फार्म के ट्रैक्टर का मेंटेनेंस यहाँ पर हमने करवाया है। उसमें हमने डीजल फिल्टर और return pipes, diesel return pipes का यहाँ पर मेंटेनेंस करवाया है। और बाकी और भी काम यहाँ पर करवाना बाकी है दोस्तों। सो चलिए देखते हैं इस रिटर्न पाइप को। और ये है रिटर्न पाइप, ये पुरानी रिटर्न पाइप है जो हमने ट्रैक्टर से निकाल दी है। अब इस के बदले हम नई पाइप डालेंगे। सो दोस्तों अभी हम हमारे ट्रैक्टर का ऑयल चेंज करेंगे। ये है हमारा ट्रैक्टर, इस बलवान ट्रैक्टर का ऑयल चेंज करेंगे। और दोस्तों आज के आधुनिक टाइम पर बिना ट्रैक्टर के खेती करना बहुत ही मुश्किल है।
अगर आप एक किसान हो सो इस टाइम पर अगर आपके पास ज़मीन ज़्यादा हो तो बिना ट्रैक्टर के खेती करना बहुत ही मुश्किल है। सो अगर आपको ट्रैक्टर के बिना कुछ काम करना संभव तो नहीं है, लेकिन मुश्किल है दोस्तों। सो अभी इसका हम ऑयल चेंज करेंगे और सर्वो कंपनी का जो ऑयल है वो अभी इसमें चेंज करेंगे। जो मैकेनिक है पीछे जीवन भाई। ये है ट्रैक्टर का इंजन ऑयल, सर्वो कंपनी का इंडियन ऑयल का ब्रांड। और ये इंजन ऑयल हमें करीबन पड़ा है इक्कीस सौ अस्सी रुपये की प्राइस पर हमें की कीमत पर हमें हमने ख़रीदा है। अब ये बकेट है, ऑयल का जो बकेट है उसे खोलने का यहाँ पर प्रयास जारी है, कैप तोड़ना पड़ेगा। सो अभी इस ट्रैक्टर का पुराना इंजन ऑयल यहाँ पर मैकेनिक जीवन भाई निकाल रहे हैं। निकालना ज़रूरी है जो पुराना ऑयल है उसको, because वो ऑयल ख़राब हो गया है। सो उसका जो ऑयल का जो स्टेमिना है वो ख़त्म हो गया है। सो अभी इसको चेंज करके दूसरा नया इंजन ऑयल यहाँ पर रिप्लेस करेंगे ताकि हमारे ट्रैक्टर का जो स्टेमिना है वो बरकरार रहे। आप देख सकते हो पुराना इंजन ऑयल यहाँ पर ब्लैक पूरा हो गया है और साइड में इस बकेट में भी देख सकते हो आप, बहुत ही ब्लैक कलर यहाँ पर दिखाई दे रहा है इंजन ऑयल का। सो इसको बाद में सो ये है नया फिल्टर, उसमें मैकेनिक जो है वो ऑयल फिल कर रहे हैं ताकि इसमें ऑयल इस फिल्टर में ऊपर से भी ऑयल फिल करना ज़रूरी है। और उस ये देख सकते हो आपने कि फिल्टर ऑयल फिल्टर है वो चेंज कर दिया है, लगा दिया है नया।
और यहाँ पर बेल्ट से इस फिल्टर को फिट किया जा रहा है दोस्तों, because oily होता है तो हाथ से मूव नहीं होता है, सो इजीली मूव करना मुश्किल है, तो बेल्ट का इस्तेमाल किया जाता है फिट करने के लिए। सो यहाँ पर आप देख सकते हो ऑयल का बकेट मैकेनिक ने हाथ में ले लिया है और उस इंजन ऑयल को यहाँ पर जो उसका फिलअप का जो जार है उस जार में डालकर इंजन में पहुँचाया जाता है। सर्वो कंपनी का ये इंजन ऑयल चेंज किया जा रहा है दोस्तों हमारे ट्रैक्टर का। सो आप देख सकते हो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, अगर ट्रैक्टर आप व्हीकल रखते हो so time to time इस इंजन ऑयल को आप चेंज करना ज़रूरी है।
હે તો યુટ્યુબમાં હાલવાનું છે. YouTube video ઉતારીએ છે ને, ચેનલ ચાલે ને આપણી. હે dipak Rathwa Vlog
आप change कर सकते हो टाइम टू टाइम। सो आपकी जो ट्रैक्टर की जो वैल्यू है वैल्यू है जो उसका जो पावर है वो बरकरार रहता है दोस्तों।
બધું આપણે આપીએ. ચેનલ ચાલે આપણી, દીપક રાઠવા વ્લોગ સર્ચ કરે એટલે આવી જાય.
अदरवाइज़ आप इंजन ऑयल अगर चेंज नहीं करोगे टाइम टू टाइम तो उसका जो इंजन है वो बहुत ही जल्द ख़राब हो जाएगा, इंजन आपका बैठ सकता है अगर इंजन ऑयल आप रिप्लेस नहीं करोगे, वही पुराने वाला इस्तेमाल सालों साल यानी चेंज नहीं करोगे तो।
વ્લોગ વ વ મનોરંજન કહેવાનો મતલબ તમારે
ये है एयर फिल्टर,
એની માહિતી
मैकेनिक ने निकाला है एयर फिल्टर साफ क्लीन करने के लिए, ये भी ज़रूरी है, क्लीन करना ज़रूरी है एयर फिल्टर को भी।
બધું જ આલીએ ને આપણે.
देख सकते हो यहाँ पर। सो, यहाँ पर हमारे ट्रैक्टर का काम हो गया है, मेंटेनेंस काम हो गया है। सो, अब इस ट्रैक्टर को हम वापस फार्म में लेकर जाएंगे। इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। और समाप्त करने से पहले अगर आपने इस वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया, लाइक नहीं किया, शेयर नहीं किया तो प्लीज़ इस वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। आओ टाटा, बाय बाय।